नमस्कार, आप सबका मेरे channel bindaas cooking with Ritu में बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, मैंने बनाया है पुरानी दिल्ली जामा मस्जिद के दो बहुत ज़्यादा फेमस शरबत जो हम घर में बहुत आराम से बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा कूल है, refreshing है और बिल्कुल प्योर है, फ्रूट से बने हुए हैं और बनाना इतना ज़्यादा आसान है कि आप मिनटों में बना लोगे। सबसे पहले इसके लिए हम एक गिलास दूध एक फ्राइंग पैन के अंदर लेंगे और एक चम्मच custard powder को तीन से चार टेबलस्पून नॉर्मल टेम्परेचर के milk में उसे अच्छी तरह से घोल लेंगे। इस तरह से अच्छी तरह घोल लेने के बाद हम जितनी देर में दूध में भी उबाल आ जाएगा उसमें इसे ऐड कर देंगे। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। अब हम इसे दूध के अंदर तेज़ी से चलाते हुए ऐड कर देंगे और उसके बाद हम दूध के अंदर पाँच से छः चम्मच जितना आप पसंद करते हो उतना शुगर ऐड कर देंगे। जितना शरबत मैंने तैयार किया है ये चार लोगों के लिए काफ़ी है। इस तरह से अब हमें अच्छी तरह से इसे चलाना है, बस दो तीन मिनट के अंदर ये रेडी हो जाएगा। और जो दूसरा शरबत है उसके लिए हम क्या करेंगे, तरबूज लेंगे और उसके बारीक टुकड़े कर लेंगे। इस तरह से आप देखिए मैंने तरबूज के किस तरह से आराम से बारीक टुकड़े किए हैं। ये दोनों शरबत लोग लाइन लगाकर पीते हैं और गर्मियों में बहुत ज़्यादा कूल होते हैं, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रहे हैं। और मैंने आज ये पहली बार बनाया है, मुझे भी इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है। इसका नाम तो है mohabbat ka sharbat और nafrat ka sharbat, लेकिन दोनों ही शरबत बहुत ज़्यादा अच्छे बने हैं और आप एक बार बनाएंगे तो आपको भी इनसे प्यार हो जाएगा। इस तरह से हम तरबूज के छोटे-छोटे टुकड़े निकाल लेंगे। अब हम इन्हें एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये वाला शरबत भी मैंने चार लोगों के लिए तैयार किया है, यानी हम जो दो शरबत बना रहे हैं उनसे चार और चार आठ गिलास शरबत बनकर तैयार होगा। इस तरह से सारे जो तरबूज के टुकड़े हैं इन्हें हम एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम एक बड़ा बाउल लेंगे और उसके अंदर डेढ़ गिलास यानी कि चार सौ एम एल के लगभग दूध ऐड कर देंगे। दूध डालने के बाद हम इसके अंदर rose syrup या rooh afja, मैंने इसमें rooh afja का इस्तेमाल किया है, वो हम सौ एम एल के लगभग डाल देंगे। आप चाहें तो इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं, क्योंकि मैंने इसके अंदर चीनी ऐड नहीं की है तो इसलिए rooh afja थोड़ा सा ज़्यादा डला है। अगर आप चीनी ऐड करेंगे तो rooh afja थोड़ा कम डाल दें। अब हम इसके अंदर बर्फ़ ऐड कर देंगे। आप चाहें तो क्रश्ड बर्फ़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर इसी तरह इसमें बड़े-बड़े टुकड़े बर्फ़ के डाले जाते हैं। अच्छी तरह से चलाने के बाद जब ये बिल्कुल चिल्ड हो जाएगा तब हम इसके अंदर तरबूज के टुकड़े जो हमने काट कर रखे थे वो डाल देंगे। बस mohabbat ka sharbat तैयार हो गया। साथ में मैंने थोड़ा सा तरबूज क्रश करके रख दिया था, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया ताकि इसमें थोड़ा चंकी फ्लेवर आ जाए।
अब दूसरा शरबत बनाएंगे। इसके लिए जो कस्टर्ड हमने बनाकर रखा था उसको हम इसमें ऐड कर देंगे एक गिलास के लगभग। साथ में हम इसमें डेढ़ गिलास के लगभग दूध ऐड कर देंगे, क्योंकि दूध डाला है इसमें तो चीनी थोड़ी कम हो जाएगी। और अगर आप चीनी ज़्यादा खाते हो तो आप थोड़ा सा मैंने मीठा और डाल सकते हैं। मैंने इसमें दो टेबलस्पून शुगर और ऐड की है, यानी टोटल इसमें सात से आठ टेबलस्पून शुगर जाएगी। अब हम इसके अंदर बर्फ़ डाल देंगे। बिल्कुल चिल्ड करने के बाद इसके अंदर हम जो एप्पल है, दो एप्पल जो हैं उन्हें अच्छी तरह से घिस कर इसमें डाल देंगे। ये nafrat ka sharbat तैयार है। इसका बस नाम ही nafrat ka sharbat है, लेकिन वाकई इसका टेस्ट तो मोहब्बत के शरबत से भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है मुझे। इस तरह से आप बहुत ही कूल और refreshing sharbat अपने घर में बना सकते हैं और अपने बच्चों को पिला सकते हैं, साथ में आप खुद भी पी सकते हैं। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बनाकर देखें। बहुत ज़्यादा कूल और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी फ्लेवरफुल sharbat बना है। पुरानी दिल्ली में ये बहुत ज़्यादा फेमस है और मैंने सुना है कि ला, लोग लाइन लगाकर इसको पीते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करें। अगर आप और कोई भी रेसिपी मेरे से चाहते हो कि मैं आपको बनाकर दिखाऊं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाकर मुझे सजेशन दे सकते हैं। आप सबका मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ हो। मैं आगे भी आपके लिए इसी तरह अच्छी-अच्छी और नई-नई recipes लाती रहूँगी। मुझे खाना बनाना और खिलाना बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा recipes डालने की कोशिश करती हूँ।